सुप्रभात बच्चों, आज हम आपकी पाठ्य पुस्तक हिंदी के पाठ तेरह का अध्ययन करेंगे, जिसका शीर्षक है सर्वनाम। तो चलिए पाठ को पढ़ते हैं और जानते हैं सर्वनाम के विषय में कि व्याकरण में सर्वनाम का क्या महत्व है। पाठ तेरह, सर्वनाम। निम्नलिखित वाक्यों को ध्यानपूर्वक पढ़िए। अभी ने कहा कि मैं कल दिल्ली जाऊँगा। जय ने अपनी मम्मी से पूछा, तुम क्या कर रही हो? छात्रों ने कहा, हम आज पिकनिक पर जा रहे हैं। सभी दुकानदार भारत बंद में शामिल हैं। वे आज दुकानें नहीं खोलेंगे। दीपा स्कूल से नहीं आई, वह बीमार है। उपयुक्त वाक्यों में रंगीन छपे शब्द अपने साथ आए संज्ञा शब्दों के स्थान पर प्रयोग किए गए हैं, अतः ये सर्वनाम है। इस प्रकार हम कह सकते हैं कि संज्ञा के स्थान पर प्रयुक्त होने वाले शब्दों को सर्वनाम कहते हैं। तो बच्चों, अभी हमने कुछ वाक्य पढ़े थे, इसमें हमने देखा कि कहीं-कहीं पर संज्ञा शब्दों का प्रयोग है और कहीं पर उसी वाक्य में जो उसके साथ दूसरा वाक्य जो जोड़ा गया है उसमें संज्ञा के स्थान पर कुछ अन्य शब्दों का प्रयोग किया गया है। तो जो अन्य शब्द हैं जो संज्ञा के स्थान पर प्रयोग हो रहे हैं उनको हम सर्वनाम कहते हैं। या सर्वनाम, सर्वनाम का अर्थ ही होता है सर्वनाम, यानी कि सबका नाम। संज्ञा शब्दों को जब कोई दूसरा नाम दे दिया जाता है तो वो सर्वनाम होते हैं। तो इसी हिसाब से जो इसकी परिभाषा होती है, संज्ञा के स्थान पर प्रयुक्त होने वाले शब्दों को सर्वनाम कहते हैं। ऐसे शब्द सर्वनाम कहे जाते हैं जिनका प्रयोग हम संज्ञा शब्दों के स्थान पर करते हैं। इसके द्वारा हमारी जो भाषा है वो पढ़ने में सुंदर हो जाती है, अच्छी लगती है, आकर्षक लगती है। क्योंकि अगर हम बार-बार एक ही नाम को प्रयोग करते रहेंगे, बार-बार संज्ञा शब्दों को ही प्रयोग करते रहेंगे, इससे क्या होगा, जो भाषा में नीरसता आ जाएगी। जैसे मैं अगर पहले वाला उदाहरण देखूं, अभी ने कहा कि मैं कल दिल्ली जाऊंगा। अगर मैं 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 के स्थान पर फिर से अभी का प्रयोग कर दें, जैसे अभी ने कहा कि अभी कल दिल्ली जाएगा, तो अच्छा नहीं लगेगा। तो इसके स्थान पर मैं का प्रयोग है, जो कि एक सर्वनाम शब्द है। अब है सर्वनाम के भेद। सर्वनाम के छह भेद होते हैं। हमारे व्याकरण में सर्वनाम के छह भेद माने जाते हैं और वो हैं पुरुषवाचक सर्वनाम, निश्चयवाचक सर्वनाम, अनिश्चयवाचक सर्वनाम, संबंधवाचक सर्वनाम, प्रश्नवाचक सर्वनाम और निजवाचक सर्वनाम। अब हम इन सभी के विषय में विस्तार पूर्वक पढ़ते हैं। पहला है पुरुषवाचक सर्वनाम। पुरुषवाचक सर्वनाम जो सर्वनाम बोलने वाले, सुनने वाले और किसी अन्य प्राणी का बोध कराते हैं उन्हें पुरुषवाचक सर्वनाम कहते हैं। जैसे हम अपना काम पूरा कर रहे हैं, तुम आगरा कब जा रहे हो, वह आज खेलने नहीं आई, मैं प्रतिदिन व्यायाम करता हूँ, आप हमारे घर कब आओगे, वे रोज शाम को बाजार जाते हैं। उपयुक्त वाक्यों में हम, तुम, वह, मैं, आप और वे पुरुषवाचक सर्वनाम हैं।
तो पुरुषवाचक सर्वनाम क्या होते हैं? जो बोलने वाले यानी कि वक्ता, सुनने वाले यानी कि श्रोता और तीसरे अन्य प्राणी का बोध कराते हैं, वो पुरुषवाचक सर्वनाम होते हैं। तो हमने अभी कुछ वाक्य पढ़े थे जिनमें हमने देखा जो रंगीन शब्द आए हैं, हम, तुम, वह, मैं, आप, ये सभी पुरुषवाचक सर्वनाम के उदाहरण हैं। पुरुषवाचक सर्वनाम के भेद। पुरुषवाचक सर्वनाम के तीन भेद हैं, उत्तम पुरुष, मध्यम पुरुष और अन्य पुरुष। हमने अभी देखा जो पुरुषवाचक सर्वनाम है उसके भी भेद होते हैं, ठीक है, उत्तम पुरुष, मध्यम पुरुष और अन्य पुरुष। अब इनके विषय में विस्तार पूर्वक पढ़ते हैं। जिन, सबसे पहले उत्तम पुरुष, जिन सर्वनामों का प्रयोग बात कहने वाला अपने लिए करता है उन्हें उत्तम पुरुष कहते हैं, जैसे मैं, हम, मुझे, हम आदि, मुझे, हमें आदि। तो यह है उत्तम पुरुष, यानी कि जब बोलने वाला व्यक्ति अपने लिए कुछ बात कह रहा है तो उत्तम पुरुष होगा। फिर है मध्यम पुरुष, जिन सर्वनामों का प्रयोग बात कहने वाला सुनने वाले के लिए करता है उन्हें मध्यम पुरुष कहते हैं, जैसे तुम, आप, तू आदि। तो जब ऐसे सर्वनाम शब्दों को मध्यम पुरुषवाचक सर्वनाम कहा जाता है जब सुनने वाला, जब कहने वाला जो बात जो कह रहा है वक्ता, वो सुनने वाले के लिए जिन शब्दों का प्रयोग कर रहा है तो वो मध्यम पुरुषवाचक के सर्वनाम होंगे। इसके बाद आते हैं अन्य पुरुषवाचक सर्वनाम। जिन सर्वनामों का प्रयोग बात कहने वाला व्यक्ति किसी अन्य व्यक्ति के लिए करता है, यानी कि किसी, किसी एक बात सुनने वाला हो गया, एक बात कहने वाला हो गया, इसके अलावा जो तीसरा व्यक्ति है उनके लिए जिन सर्वनाम शब्दों का प्रयोग किया जाता है वो होते हैं अन्य पुरुषवाचक सर्वनाम शब्द। जैसे अब हम पढ़ रहे हैं मध्यम पुरुष, जिन सर्वनामों का प्रयोग बात कहने वाला सुनने वाले के लिए करता है उन्हें मध्यम पुरुष कहते हैं, जैसे तुम, आप, तू आदि। जब सर्वनामों का प्रयोग जब बात कहने वाला वक्ता सुनने वाले के लिए कुछ शब्दों का प्रयोग करता है तो जो वो शब्द होते हैं वो मध्यम पुरुष में आते हैं, जैसे तुम, आप, तू आदि। इसके अलावा है अन्य पुरुषवाचक सर्वनाम। जिन सर्वनामों का प्रयोग कहने वाला किसी अन्य व्यक्ति जो वहां उपस्थित न हो के लिए करता है उन्हें अन्य पुरुष कहते हैं, जैसे वह, वे, उसने, उन्होंने आदि। जब जो बोलने वाला व्यक्ति है सुनने वाले के अलावा किसी तीसरे व्यक्ति के लिए कुछ शब्दों का प्रयोग करता है, सर्वनाम शब्द हैं वो, और वो व्यक्ति वहां पर उपस्थित नहीं है, तो ऐसे जो शब्द होंगे वो अन्य पुरुष में आते हैं। उदाहरण हो गए वह, वे, उनसे, उन्होंने आदि। नेक्स्ट है हमारा नंबर दो सर्वनाम, वो है निश्चयवाचक सर्वनाम।
जो सर्वनाम पास या दूर की किसी निश्चित वस्तु या व्यक्ति की ओर संकेत करते हैं, उन्हें निश्चयवाचक सर्वनाम कहते हैं। जैसे, यह मेरा घर है, ये हमारी किताबें हैं, वे उनके मित्र हैं, हमारे नहीं, वह मेरा भाई नहीं है। तो जब सर्वनाम शब्द पास या दूर की किसी वस्तु के लिए या फिर व्यक्ति के लिए प्रयोग किए जाएँ, ठीक है, और वह संकेत करके बताएँ निश्चित तौर पर किसी बात को, ठीक है, जो सर्वनाम शब्द आ रहे हैं वो निश्चित तौर पर हो, जैसे यह मेरा घर है, तो यहाँ पर आया यह, तो हम इस बात को निश्चित तौर पर कह सकते हैं कि यह मेरा घर है, तो जो यह होगा वो हो जाएगा निश्चयवाचक सर्वनाम। ये हमारी किताबें हैं, हम किताबों के लिए भी ये लगा रहे हैं और निश्चित तौर पर कह पा रहे हैं, तो ये निश्चयवाचक सर्वनाम। वे उनके मित्र हैं, तो वे, वह मेरा भाई नहीं है। तो जहाँ पर भी निश्चितता हो और जो शब्द आएँगे वो निश्चयवाचक सर्वनाम होंगे। अब है अनिश्चयवाचक सर्वनाम। नाम से ही पता है ये निश्चयवाचक सर्वनाम के ठीक विपरीत होता है। जिन सर्वनामों का प्रयोग अनिश्चित व्यक्तियों या वस्तुओं के लिए किया जाता है उन्हें अनिश्चयवाचक सर्वनाम कहते हैं। किसी ऐसे व्यक्ति या वस्तु को जिसके बारे में हम निश्चित तौर पर नहीं कह सकते वो अनिश्चयवाचक सर्वनाम के अंतर्गत आती है, उनसे संबंधित शब्द। जैसे मेरी सहायता कोई कब करेगा, किसी ने मुझे ये बात पहले नहीं बताई, जीवन चलाने के लिए कुछ तो करना होगा, यह बात किसी को पता होगी। तो हम यहाँ पर बच्चों देख पा रहे हैं कि कोई, किसी, कुछ, किसी, ये सारे रंगीन छपे हुए शब्द हैं और ऐसे शब्द हैं जिनके बारे में जो शब्द हमें बता रहे हैं कि हम किसी भी बात को निश्चित तौर पर नहीं कह पा रहे हैं, किसी व्यक्ति या वस्तु के बारे में हम पूर्ण तरीके से निश्चित नहीं है, इसलिए ये अनिश्चयवाचक सर्वनाम में आते हैं ऐसे शब्द। नेक्स्ट है संबंधवाचक सर्वनाम। संबंधवाचक सर्वनाम वाक्य में प्रयुक्त जो सर्वनाम आपस में संबंध रखते हैं उन्हें संबंधवाचक सर्वनाम कहते हैं। यानी कि वाक्य में प्रयुक्त होने वाले कुछ ऐसे शब्द जो सर्वनाम शब्द हैं और दो शब्द आए और दोनों का आपस में कुछ ना कुछ संबंध हो तो वो संबंधवाचक सर्वनाम होंगे। जैसे जो करेगा सो भरेगा, जैसी करनी वैसी भरनी, जो परिश्रम करेगा वही सफल होगा, जिसकी लाठी उसकी भैंस। तो हमने देखा इन वाक्यों में क्या है, जो सो, जैसी वैसी, जो वही, जिसकी उसकी, ये सारे क्या हैं, एक सर्वनाम शब्द दूसरे सर्वनाम शब्द से संबंधित है, इसीलिए ये संबंधवाचक सर्वनाम के उदाहरण हैं। नेक्स्ट है प्रश्नवाचक सर्वनाम। प्रश्नवाचक सर्वनाम जिन सर्वनामों का प्रयोग प्रश्न पूछने के लिए किया जाता है उन्हें प्रश्नवाचक सर्वनाम कहते हैं।
ऐसे सर्वनाम शब्द जिनका प्रयोग हम प्रश्न पूछने में करते हैं। उदाहरण, आज यहाँ कौन आया हुआ है, किसने अपना काम पूरा कर लिया है, तुमने आज क्या खाया है, वह घड़ी किसकी है। तो हमने यहाँ पर देखा कौन, किसने, क्या, किसकी, ये सर्वनाम शब्द आए हैं जो कि प्रश्न पूछने का कार्य कर रहे हैं। अब है निजवाचक सर्वनाम। जिन सर्वनामों का प्रयोग कर्ता अपने लिए स्वयं के अर्थ में करता है उन्हें निजवाचक सर्वनाम कहते हैं। तो ऐसे सर्वनाम शब्द जिनका प्रयोग करता यानी कि कार्य को करने वाला अपने लिए कर रहा है, स्वयं के अर्थ में कर रहा है, वहां पर निजवाचक सर्वनाम होगा। उदाहरण है, उसने स्वयं तुम्हें यहाँ आते देखा है, वे अपना हिसाब आप कर लेंगे, तुम खुद इस स्थिति के लिए जिम्मेदार हो, आप अपने को क्या समझते हैं। तो हमने यहाँ पर देखा स्वयं, आप, खुद, अपने, ये सारे कर्ता अपने लिए प्रयोग कर रहा है, ठीक है। आप अपने को क्या समझते हो, ठीक है। तो ये जब ऐसे वाले जब शब्द आते हैं तो ये होते हैं निजवाचक सर्वनाम के उदाहरण। सर्वनामों में वचन, सर्वनाम विकारी शब्द है, इसलिए वचन के अनुसार इसके रूप में परिवर्तन हो जाता है। सर्वनामों में वचन इस प्रकार के होते हैं। ये बात हम जानते हैं कि संज्ञा और सर्वनाम, विशेषण, ये सब क्या है, ये सब विकारी शब्द है। इनमें विकार उत्पन्न हो जाता है, किन के कारण, लिंग के कारण, वचन के कारण, कारक के कारण, इसीलिए इनको विकारी शब्द कहा जाता है। तो यहाँ पर सर्वनाम में भी विकार उत्पन्न होता है, वो किस प्रकार से होता है, तो यहाँ पर एक तालिका दी गई है, पहले में वचन, दूसरे में उत्तम पुरुष, तीसरे में मध्यम पुरुष और लास्ट में अन्य पुरुष लिखा हुआ है। तो एक वचन में मैं, मैं होगा एक वचन में, उत्तम पुरुष में, मध्यम पुरुष में तू, तुम हो जाएगा और अन्य पुरुष में वह और उसने हो जाएगा। बहुवचन में हम होगा, मध्यम पुरुष में तुम हो जाएगा या फिर आप हो जाएगा और अन्य पुरुष में वे, उन्होंने हो जाएगा। ठीक है, क्या आप जानते हैं तुम का प्रयोग एक वचन में होता है, जैसे तुम कल स्कूल में नहीं आए थे, तुम समझदार आदमी हो। आप आदर सूचक सर्वनाम शब्द है, इसलिए इसका प्रयोग बहुवचन की तरह होता है, जैसे आप हमारे घर कब आएंगे, यह काम केवल आप ही कर सकते थे। आजकल तू का प्रयोग अच्छा नहीं माना जाता, इसके स्थान पर आप या तुम का प्रयोग करना चाहिए। तुम का प्रयोग एक वचन में होता है, लेकिन और आपका जो प्रयोग होता है वो बहुवचन में होता है। लेकिन आजकल क्या हो रहा है? तू तू के स्थान पर भी हम तुम का प्रयोग कर रहे हैं या फिर आप का प्रयोग कर रहे हैं। तो आप बहुवचन वाला भी एक वचन में भी हम प्रयोग कर सकते हैं, लेकिन जो उसकी जो हम क्रिया प्रयोग करेंगे वो क्या हो जाती है? वो बदल जाती है। अब है तो इन्होंने उदाहरण भी दिए, तुम कल स्कूल नहीं आए थे, तुम समझदार आदमी हो। अगर हम इसके स्थान पर आपका प्रयोग करना चाहे तो वो भी कर सकते हैं, और तू के स्थान पर भी हम तुम और आप दोनों का प्रयोग कर सकते हैं। अब है सर्वनामों में लिंग। लिंग के कारण सर्वनाम शब्दों के रूप में कोई विकार नहीं होता। पुरुष और स्त्री दोनों के लिए एक से सर्वनाम प्रयुक्त होते हैं। जैसे क्या कहा जा रहा है कि सर्वनामों में कोई परिवर्तन नहीं होता लिंग के आधार पर। तो पुल्लिंग और स्त्रीलिंग दिया हुआ है, वह पढ़ रहा है, वह घर चली गई, वे आम पसंद करते हैं, वे क्रिकेट खेलती हैं, आप अध्यापक हैं, आप कब आई। तो लिंग के कारण पड़ता है फर्क और चीजों पर, लेकिन ये बता रहे हैं कि सर्वनाम पर लिंग के कारण कोई परिवर्तन नहीं आता। जो सर्वनाम वाले जो शब्द हैं लिंग के कारण वो बदलते नहीं हैं। तो हमने पाठ के माध्यम से जाना सर्वनाम के विषय में कि सर्वनाम क्या होता है और उसके कितने भेद होते हैं। अब हम पाठ का अभ्यास कार्य कर लेते हैं, जो है अब बताइए में से पहला प्रश्न पढ़ते हैं और उसे करने की कोशिश करते हैं। सही विकल्प वाले गोले को रंगिए। तो बच्चों इस प्रश्न में चार विकल्प भी दिए गए हैं, तीन विकल्प गलत है और एक विकल्प सही है। हमें सही विकल्प को चुनना है और उसके गोले को रंग देना है। तो चलिए करते हैं। पहला है, संज्ञा के स्थान पर प्रयोग होते हैं सर्वनाम, क्रिया, वचन, लिंग। तो संज्ञा के स्थान पर प्रयोग होने वाले शब्दों को हम कहते हैं सर्वनाम। तो हमारा ए विकल्प एकदम सही है, लगा देंगे ए विकल्प पर। सर्वनाम के भेद हैं पांच, छह, सात, आठ। तो सर्वनाम के छह भेद होते हैं, अभी हमने पढ़ा इनके बारे में। तो हमारा जो बी विकल्प है वो एकदम सही है, लगा देंगे बी विकल्प पर। इनमें उत्तम पुरुष सर्वनाम है, वह, तुम, मैं, वे। तो उत्तम पुरुष सर्वनाम होगा मैं, इसका प्रयोग वक्ता अपने लिए करता है। तो सी विकल्प हमारा सही है, लगा देंगे सी विकल्प पर। नेक्स्ट है, इनमें प्रश्नवाचक सर्वनाम है, कहाँ, कैसे, क्यों, कौन। तो इसमें प्रश्नवाचक सर्वनाम होगा कौन, तो डी विकल्प पर लगा देंगे। नेक्स्ट है, सत्य कथन पर सही तथा असत्य पर गलत का निशान लगाइए। तो बच्चों यहाँ पर कुछ कथन दिए गए हैं, कुछ कथन सही है और कुछ गलत है। हमें सही पर सही का निशान लगा देना है और गलत कथन पर गलत का निशान लगा देना है। तो चलिए करते हैं, पढ़ते हैं और करते हैं। पहला है, तुम का प्रयोग एक वचन में होता है, ये बात सही है।
तू के स्थान पर आपका प्रयोग करना चाहिए, ये भी ठीक है। जिन सर्वनामों का प्रयोग बात कहने वाला अपने लिए करता है, उन्हें मध्यम पुरुष कहते हैं, नहीं, उन्हें उत्तम पुरुष कहते हैं। वचन के अनुसार सर्वनाम के रूप में परिवर्तन हो जाता है, ये भी ठीक है। पुरुष और स्त्री दोनों के लिए एक से सर्वनाम प्रयुक्त नहीं होते, हो सकते हैं दोनों के लिए एक जैसे सर्वनाम। नेक्स्ट है निम्नलिखित वाक्यों में से सर्वनाम शब्द छाटिए और उनके भेद लिखिए। तो इनमें क्या करना है हमें? कुछ वाक्य दिए गए हैं, पहले सर्वनाम शब्दों को छाटना है और फिर उनके भेद बताने हैं। तो चलिए करते हैं। पहला है, जो याद है वह सुनाओ। तो जो वह तो यहाँ पर दो शब्द आए हैं सर्वनाम शब्द। पहला है जो और दूसरा है वह। और ये उदाहरण है हमारे संबंधवाचक सर्वनाम के, क्योंकि दोनों में आपस में संबंध जोड़ा गया है। संबंधवाचक सर्वनाम हो गया ये। इस बैग में कुछ रखा है, कुछ तो कुछ हो जाएगा हमारा अनिश्चयवाचक सर्वनाम। अनिश्चयवाचक सर्वनाम है ये हमारा। किसी को भेजकर रवि को बुलाओ, तो यहाँ पर क्या है? किसी को, किसी को, किसी हो जाएगा हमारा, ये भी अनिश्चयवाचक हो गया, ये भी हमारा अनिश्चयवाचक का उदाहरण है। नेक्स्ट है, आज तुम्हारे घर कौन आया था, तो यहाँ पर कौन हो जाएगा, तो यहाँ पर आप लिख लेंगे कौन और उसका भेद बता देंगे। ये कार्य आपको स्वयं करना है अपनी अभ्यास पुस्तिका में। तीन मैंने उदाहरण स्वरूप कर दिए हैं। नेक्स्ट है, तुम उसके पास स्वयं गए थे, तो स्वयं हो जाएगा। मुझे यह अच्छा नहीं लगा, तो मुझे, ठीक है, ये शब्द आप यहाँ लिख देंगे और इधर इनके भेद बता देंगे। नेक्स्ट है, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर लिखिए। तो बच्चों नीचे कुछ प्रश्न दिए गए हैं जिनके उत्तर आपको स्वयं करने हैं अपनी अभ्यास पुस्तिका में। जब आप पाठ को ध्यान से पढ़ेंगे तो आपको इन प्रश्नों के उत्तर आसानी से मिल जाएँगे। एक बार मैं प्रश्नों को पढ़ देती हूँ। सर्वनाम किसे कहते हैं, इसमें आप सर्वनाम की परिभाषा लिखेंगे, बताएँगे कि सर्वनाम क्या होता है और उसके उदाहरण दे देंगे। सर्वनाम के कौन-कौन से भेद होते हैं, इसमें आप बताएँगे कि सर्वनाम के कौन-कौन से भेद है, कितने भेद हैं और उनके नाम लिख देंगे। आदर सूचक सर्वनाम का प्रयोग किस वचन में होता है, जब भी हम किसी को आदर दे रहे हैं तो हम सर्वनाम के किस वचन का प्रयोग करेंगे ये बताएँगे। लिंग का सर्वनाम पर क्या प्रभाव पड़ता है, बताएँगे कि लिंग के कारण सर्वनाम में बदलाव आता है या नहीं। तो बच्चों, हमने ये कार्य पूर्ण कर लिया है। बच्चों, आज हमने जाना सर्वनाम के विषय में ऐसे शब्द जो कि संज्ञा के स्थान पर प्रयुक्त होते हैं। विस्तार पूर्वक हमने पाठ का अध्ययन किया। आशा करती हूँ आपको पाठ अच्छे से समझ आया होगा। जो अभ्यास कार्य आपको दिया है उसको आप पूर्ण कर लेंगे। मिलते हैं अगली कक्षा में नए पाठ के साथ। तब तक के लिए स्वस्थ रहिए, प्रसन्न रहिए। धन्यवाद।